नमस्ते एवरीवन, जय श्री राम भाई, सबका स्वागत है Divyadrishti classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देख लिया होगा, आज जो हम लोग टॉपिक सोल्व करने वाले हैं या जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं वो रीजनिंग का सबसे फेमस टॉपिक है। क्यों? रीजनिंग में दो तीन ऐसे टॉपिक है जहां से स्टूडेंट को पढ़ने में इंटरेस्ट आता है। वो आप अगर इस सब्जेक्ट में इंटरेस्ट बनाना चाहें ना, तो ये दो तीन ऐसे सिलेक्टेड टॉपिक है जिनमें वो अपना इंटरेस्ट बना सकते हैं। जैसे एक तो कोडिंग डिकोडिंग हो गया, दूसरा पसंद होता है बच्चों को ये ब्लड रिलेशन वाले सोल्व करने वाला, तीसरा बच्चों को पसंद होता है वो फिगर काउंटिंग वाला, जिसमें हम लोग फिगर काउंटिंग करते हैं, स्क्वायर काउंट करते हैं, रेक्टेंगल काउंट करते हैं, या अगर हम लोग ट्रायंगल काउंट करते हैं। ऐसे जो जो क्वेश्चन है या ऐसे जो चैप्टर है ना, उनमें ज्यादा इंटरेस्ट आता है। ठीक है, तो आज हम लोग बात करने वाले हैं कोडिंग डिकोडिंग पे। अब ये कोडिंग डिकोडिंग है क्या, तो देखो इस चैप्टर के अंदर क्या होगा कि तीन टाइप के क्वेश्चन जो है वो आपसे पूछे जाएंगे। टाइप नंबर वन जो है या पहले टाइप का जो प्रश्न है वो किससे रिलेटेड है। देखिए पहले टाइप का प्रश्न जो होगा वो वर्ड टू वर्ड होगा। इस बात का मतलब है कि आपको एक वर्ड दे रखा होगा और उसका कोई ना कोई कोड कर दिया जाएगा, उसका कोई ना कोई कोड कर दिया जाएगा। और दूसरा आपसे एक वर्ड जो है वो आपको गिवन होगा, उसका कोड आपको निकालना होगा, उसका कोड जो है वो आपको निकालना होगा। लेकिन दोनों में खासियत क्या है, दोनों के अंदर लॉजिक जो है वो सेम लगना है। दोनों के अंदर उपयोग होने वाला जो लॉजिक है, जो दिमाग लगना है वो सेम तरीके से लगना चाहिए। जो दिमाग आप इसमें लगा रहे हो वही सेट आपको इधर करना होगा। ये टाइप नंबर वर्ड रहेगा। जो टाइप नंबर वर्ड है वो किसका है, वो है वर्ड टू वर्ड, यानी शब्द से शब्द का कोड बना हुआ, शब्द से शब्द का कोड बना हुआ। ये है टाइप नंबर वन। अब अगर हम लोग बात करें टाइप नंबर टू की, जो क्वेश्चन टाइप नंबर टू है उस पर बात करते हैं। तो जो टाइप सेकंड वाला है उसमें क्या होगा, उसमें आपके पास होगा स्टेटमेंट, उसमें आपके पास क्या होगा, स्टेटमेंट होगा, और we can say एक सेंटेंस होगा। एक क्या होगा, सेंटेंस होगा। उस सेंटेंस को कोड कर दिया जाएगा, उस सेंटेंस को कोड होगा। जैसे एग्जांपल देखो, जैसे मैंने एक छोटा सा सेंटेंस देखा, this is my pen, ठीक है। अब इसको मैंने क्या लिख दिया, इसको मैंने लिख दिया फोर फाइव सेवन एट, ऐसे मैंने रैंडमली ऐसे लिखा है फोर फाइव सेवन एट। अगर मैंने जैसे एक, एक और मैंने सेंटेंस लिख दिया, जैसे this is your pen, अब मैंने ऐसे लिखा है और कुछ नहीं किया, ठीक है। मैंने ऐसे लिखा this is your pen और मैंने इसका कोड लिख दिया फोर एट नाइन और सेवन, मैंने ऐसे लिखा फोर एट नाइन सेवन। अब मैं इसमें आपसे ये बोलूं कि मेरे को बताओ आप यू का कोड क्या है, ठीक है, सॉरी your जो है, योर, ये your word है, इसका कोड क्या है, ये वाली चीज मैंने आपसे पूछ ली। तो इसमें क्या होगा कि अपने पास एक स्टेटमेंट होगा या एक सेंटेंस होगा, उसका कोड कर दिया जाएगा, एक दूसरा सेंटेंस होगा उसका भी कोड होगा, और उन दोनों में से कोई एक वर्ड देगा, भले आपको एक स्टेटमेंट और सेंटेंस, लेकिन जो कोड पूछेगा ना वो किसका पूछेगा, वो वर्ड का पूछेगा। जो कोड भी अगर पूछ रहा है ना वो किसका पूछेगा, वो वर्ड का ही कोड पूछेगा। समझ रहे हो ना मेरी बात। तो इस टाइप का जो है वो टाइप नंबर टू मिलेगा अपने को क्वेश्चन। अब इसके अंदर योर का पूछा है तो देखो कॉमन क्या है, पेन इधर भी है, पेन इधर भी है, ठीक है, इज इधर भी है, इज इधर भी है, दिस इधर भी है, दिस इधर भी है। जो कॉमन है वो चीजें कौन सी है, फोर है, एट है, सेवन है, यानी ये चीज जो है वो कॉमन नहीं है, ये वाला नंबर कॉमन नहीं है। और यहाँ कौन सा वर्ड कॉमन नहीं है, योर, इस बात का मतलब है योर का कोड कितना है? नाइन। और अगर मान लो आपसे पूछ लिया जाए माई का कोड कितना होगा, तो माई का कोड कितना हो जाएगा? सेवन, सॉरी माई का कोड हो जाएगा एट, ये फाइव, सॉरी माई का कोड कितना होगा? फाइव, क्योंकि फाइव दोनों में नहीं है, फाइव केवल इसमें ही है, नाइन केवल इसमें ही है, समझ रहे हो ना। तो आपके पास एक स्टेटमेंट होगा, स्टेटमेंट से आपसे कोई भी एक वर्ड का कोड जो है वो पूछ लिया जाएगा। अब बात करते हैं टाइप नंबर थर्ड की, जो थर्ड टाइप है क्वेश्चन का वो कौन सा होगा। तो टाइप नंबर थर्ड जो है ना उसमें क्या होगा, उसके उसके अंदर भी आपके पास एक वर्ड ही होगा, उसके अंदर भी क्या होगा, आपके पास एक वर्ड ही होगा, लेकिन इस वर्ड को इस बार वो कोड वर्ड में नहीं करेगा, इस बार जो कोड करेगा वो करेगा नंबर्स में। इसका मतलब है कि न्यूमेरिक कोड बनाएगा। इस चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, न्यूमेरिक कोड बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे मान लो ऐसे लिखा है, एक वर्ड है रूट, एक वर्ड लिखा मैंने रूट, और इसका कोड मैं जो बना रहा हूं वो बना रहा हूं four two seven eight, four two seven eight बना रहा हूं। अब मैं अगर आपसे ये बोलूं, अगर मैं आपसे ये बताऊं कि बताओ देखे आप मुझे टी डबल ओ टू जो लिखा है इसका कोड क्या होगा, तो आप इसका कोड कैसे बना सकते हो, सीधी सी बात है, आपको टी का कोड देखना है, टी का कोड कितना मिल जाएगा आठ, आठ, और डबल ओ है, डबल ओ का कोड कितना है टू टू, इसका मतलब टू टू, ये कोड मिल गया। इस बात का मतलब है कि एक वर्ड है और एक वर्ड का न्यूमेरिक कोड बनाया गया है, एक वर्ड है और इसका क्या बना दिया गया न्यूमेरिक कोड। तो जब न्यूमेरिक कोड वाला होगा वो टाइप नंबर थर्ड होगा अपना। तो कुछ इसी तरीके से प्रश्न जो है उसमें पूछे जाएंगे। अब अगर इसमें पूछे जा रहे हैं प्रश्न, कोड बनाए जा रहे हैं, तो कोड बनाते टाइम आपको जो है अल्फाबेट्स के नंबर भी याद होने चाहिए, यानी प्लेस वैल्यू भी आपको पता होनी चाहिए। अल्फाबेट की प्लेस वैल्यू से क्या मतलब है, जैसे हम लोग अगर एबीसीडी लिख रहे हैं तो कुछ इस तरीके से लिखी जाती है, यहां से शुरू करके हम लोग लिखते हैं एक्स वाई जेड। तो प्लेस वैल्यू से मेरे कहने का मतलब है मेरे भाई कि प्लेस वैल्यू का मतलब है कि आपको ये नंबर याद रखने होंगे कि जो ए है वो कितने नंबर पे आ रहा है। जैसे ए जो है वो एक नंबर पे आता है, ये दो नंबर पे, ये तीन नंबर पे, ये चार नंबर पे, ये कितने पे आएगा पच्चीस पे, ठीक है, और ये हो जाएगा छब्बीस पे। एक्स की बात करें तो हो जाएगा चौबीस पे, समझ लो ना। इस तरीके से अपने पास नंबर जो है ना वो पता होने चाहिए, इनको बोलते हैं प्लेस वैल्यू। अच्छा सीधे नंबर नहीं, उल्टे नंबर भी पता होने चाहिए। अच्छा उल्टे नंबर कैसे निकलेंगे, मैं बोल रहा हूं आपको उल्टे नंबर याद करने की जरूरत नहीं है, ऐसे निकल जाएंगे। कैसे, जैसे मैंने बोला कि डी जो है वो लेफ्ट साइड, यानी लेफ्ट साइड कौन सा सीधा रहेगा भाई, एबीसीडी ऐसे लिखी जाती है, लेफ्ट से राइट की तरफ लिखी जाएगी, यानी सीधा नंबर कौन सा रहेगा, लेफ्ट वाला रहेगा। तो अगर मैं बोलूं कि डी की लेफ्ट साइड की पोजीशन फोर नंबर है, तो बताओ राइट साइड की पोजीशन जो है वो क्या होगी, राइट साइड की पोजीशन क्या होगी। तो आप लोगों ने रैंकिंग में पढ़ा होगा कि हमारे पास अगर टोटल नंबर ऑफ एंटिटीज दे रखी है और उससे लेफ्ट की पोजीशन दे दी, राइट की पोजीशन निकालनी हो तो क्या करोगे, तो right is equal to would be total plus one minus left. Total plus one में से एक लेफ्ट घटा दो, ठीक है। टोटल कितने होते हैं, छब्बीस होते हैं सर, छब्बीस में एक जोड़ो कितने हो गए, सत्ताईस हो गए। अब सत्ताईस में से लेफ्ट साइड की पोजीशन कौन सी है, चार दे रखी है, इसका मतलब सत्ताईस में चार घटा दो तो ये आया तेईस, और तेईस पे कौन होता है लेफ्ट साइड से, डब्ल्यू, तेईस पे कौन होता है, डब्ल्यू। इस बात का मतलब है कि डी, जो डी है उसके विपरीत अक्षर तो आ गया डब्ल्यू, और डी की राइट साइड की पोजीशन है वो कितनी होगी, तेईस, वो कितनी होगी, तेईस। तो देखो दोनों चीजें पता होनी चाहिए आपको। यहां पर तीन चीजें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एक तो लेफ्ट साइड से प्लेस वैल्यू, और दूसरी आपको पता होनी चाहिए वो है राइट साइड से प्लेस वैल्यू। और थर्ड इंपॉर्टेंट थिंग कि उस लेटर के ऑपोजिट लेटर कौन सा होगा, उस लेटर के ऑपोजिट लेटर कौन सा होगा। इस ऑपोजिट लेटर का मतलब क्या है कि अगर मैंने यहां से चार कदम चल रहा हूं तो मेरे को डी मिल रहा है, और अगर मैं उल्टा चार कदम चलूं, अगर मैं उल्टा चार कदम करूं तो मेरे पास डब्ल्यू मिल जाएगा। इसका मतलब होता है ऑपोजिट लेटर्स, यानी जितने कदम आप लेफ्ट से चल रहे हो, जितने कदम आप राइट से चल रहे हो, उनमें जो लेटर्स आपको मिल रहे हैं वो एक दूसरे के क्या होंगे, ऑपोजिट लेटर्स होंगे। अब यही कहानी जो है अपने प्रश्नों में, आज के प्रश्नों में काम आने वाली है। अब आज का पहला प्रश्न देखिए, आपका पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे यह रहा। बताओ देखिए जल्दी से बताओ क्या होने वाला। आपको करना क्या है, आपको सबसे पहले कोड निकालना है। जिस तरीके से पहले वाले लेटर को कोड किया गया है, आगे वाले लेटर्स को भी उसी तरीके से कोड किया जाएगा, यानी आगे वाले वर्ड के लेटर को भी उसी तरीके से कोड होगा। देखिए यहां हमारे पास पहला वर्ड है S P I R A L, spiral. अब स्पाइरल को कैसे कोड किया, स्पाइरल को इसने कोड किया है H K R I Z O. अब देखिए हमें यहां से दिमाग लगाना है कि किस तरीके से इसने कोड किया होगा। तो सबसे पहले तो नंबर लिख लेते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, नंबर लिखेंगे। एच कितने पे आ रहा है, उन्नीस पे आ रहा है, पी आ रहा है सोलह पे, आई आ रहा है नौ पे, आर आ रहा है अट्ठारह पे, ये एक पे, ये कितने पे, बारह पे। ठीक है ना, ये पता होना चाहिए, डायरेक्ट चीजें पता होनी चाहिए। एच आ रहा है आठ पे, ये ग्यारह पे, ये अट्ठारह पे, ये नौ पे, ये छब्बीस पे, और ये कितना हो जाएगा पंद्रह पे। ठीक है, अगर फिर भी आपको ना पता चले ना कि सर हमें प्लेस वैल्यू जो है याद रखने में तकलीफ होती है, तो मेरे भाई देखो एक वर्ड याद रखो, एक वर्ड याद रखो, कौन सा, इजोटी। एक वर्ड याद रखो, कौन सा, इजोटी। अब ये वर्ड क्यों याद रखने के लिए बोल रहा हूं कि मेरे भाई देखिए यही वर्ड है ना, ये आपके लिए इस कोडिंग डिकोडिंग में 90% हेल्प करने वाली चीज यही है। कैसे, क्यों? क्योंकि ये हर एक लेटर जो है वो अपने आप में फाइव का मल्टीपल रखता है। अब फाइव के मल्टीपल का मतलब क्या है, अगर आप एबीसीडी में ई को काउंट करोगे ना, ये पांच नंबर पे आता है, ये कितने पे आता है, दस नंबर पे आता है, ये कितने पे आ रहा है, पंद्रह नंबर पे आ रहा है, ये कितने पे आ रहा है, बीस पे आ रहा है, और ये कितने पे आ रहा है, पच्चीस पे आ रहा है। अब यहां से मैं अगर और किसी भी चीज का कोड पूछूं ना तो आप अंदाजा लगा सकते हो। कैसे, जैसे मैंने पूछ लिया आर, बताओ आर कितने नंबर पे आ रहा होगा, तो पहले ये देखो आर जो है वो लेटर कौन से लेटर के आसपास हो रहा है, और वो लेटर यहां होना चाहिए, वो लेटर यहां होना चाहिए। अब देखो आर पी के आसपास आ रहा है, पी किसके आसपास मिल रहा है, ओ के, यानी ओ पी क्यू आर मिल गया ना। तो ओ कितने पे आ रहा है, पंद्रह पे, तो पंद्रह, सोलह, सत्रह और अठारह। इस बात का मतलब हुआ कि आर जो है कितने नंबर पे आ रहा होगा, अठारह नंबर पे। दूसरा तरीका और देखो, आर को कई लोग डिजाइन से लिख रहे हैं, बेट बहुत ज्ञानी आत्मा होगा ना वो ऐसा लिखते हैं। देखो ये एक डंडी है, यानी एक तो आएगा आएगा। अगर मैं इस चीज को थोड़ा सा अगर मैं चेंज करूं, तो अगर मैंने इस चीज को यहां मिला दिया और इसको यहां मिला दिया, तो ये आठ नहीं दिख रहा क्या, थोड़ा टेढ़ा हो गया आठ, बाकी आठ नहीं दिख रहा, एट दिख रहा है, इसका मतलब एट और यहां दिख दो, तो आर जो है उसकी पोजीशन क्या हो जाएगी, तो आर ऐसे लिखते हैं, बस ऐसे याद रखो, आर जो है वो ऐसे लिखते हैं। तो एक लाइन लगाई है आर में और ये लाइन जो है ये इसको घुमा दो तो बन जाएगा कितना, अठारह, यानी आर कितने पे आ रहा होगा, अठारह पे। इस तरीके से याद कर सकते हो, इस तरीके से याद कर सकते हो। अगर जैसे मान लो मैंने पूछ लिया बताओ एम कितने पे आ रहा है, तो देखो एम जो है उसको अगर आप सीधा करो, एम को अगर पकड़ के ऐसे सीधा कर दो, राइट साइड में मिला दो, तो क्या ये ऐसा नहीं बनेगा, अच्छा ये मैथ के अंदर कौन सा नंबर होता है? सर तीन होता है। अब मेरे को एक बात बता कि एक नंबर से लेकर छब्बीस नंबर तक मेरे दोस्त कितने ऐसे दो अंकीय नंबर होते हैं, दो अंकों वाले नंबर होते हैं जिनमें इकाई का अंक तीन आए? सर दो होते हैं, एक तो तेरह और एक छब्बीस, तेरह और छब्बीस, सॉरी तेरह और तेईस। तो तेईस तो बहुत दूर पड़ रहा है ना, तेईस जो है क्या दो बहुत दूर पड़ रहा है, हमें करीब देखना, करीब क्या बनेगा तेरह। इस बात का मतलब है कि एम जो है कितने नंबर पर आ रहा होगा, तेरह पे। अब अगर बात करें डब्ल्यू की, तो देखो डब्ल्यू को भी अगर आप सीधा करोगे तो बना रहा है तीन। अगर तेरह ये लेके बैठा है तो ये कितना नंबर लेगा, तेईस। इसका मतलब डब्ल्यू कितने पे आ रहा होगा, तेईस। हर एक लेटर का कोई न, हर एक लेटर के अंदर उसी का नंबर जो है वो छुपा हुआ है। हर एक लेटर के अंदर, हर सिंगल डिजिट को मैं आपसे उसका नंबर जो है वो याद करवा सकता हूं। अगर आपको ये चीज कंप्लीटली डीपली, डीपली आपको ये पढ़ना है कि भाई हमें जो कोडिंग डिकोडिंग बिल्कुल डीपली आनी चाहिए, तो मेरे भाई कुछ नहीं करना, आपको Divyadrishti classes की ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है। वहां पर आपको वीडियोस मिल जाएंगे जहां पर आप बीएसटीसी वाला जो कोर्स है जो सिर्फ और सिर्फ कितने में है, वन नाइनटी नाइन रुपीज के अंदर है, जहां पर आपको वीडियो लेक्चर, सारी सब्जेक्ट की video lecture with PDF notes and study material and सबसे इंपॉर्टेंट चीज टेस्ट चीज अवेलेबल है। और ये सिर्फ और सिर्फ कितने में है, वन नाइनटी नाइन रुपीज के अंदर अवेलेबल है, वन नाइनटी नाइन रुपीज के अंदर अवेलेबल है। भाई इतना सस्ता पूरा मार्केट में और कहीं नहीं है। और विद द बेस्ट क्वालिटी आपको ये सब चीजें अवेलेबल है। तो अगर आपको अपनी रीजनिंग स्ट्रॉन्ग करनी है तो प्लीज आप Divyadrishti classes की ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है उसमें एनरोल कीजिए और यकीन मानिए बहुत अच्छे से आप जो है आपकी तैयारी अच्छे से होगी। चलिए अब हम लोग बात करते हैं कि क्या चीज की गई होगी, यहां पर ऐसा क्या प्रोग्राम बनाया होगा। लेकिन एक चीज मैं देख रहा हूं, उन्नीस से आठ कर दिया गया यानी माइनस का नौ किया गया होगा। क्या माइनस का नौ इधर हो रहा है? नहीं सर, बिल्कुल नहीं हो रहा। इस बात का मतलब है कि कोई भी कॉम्बिनेशन यहां नहीं बैठा है। क्या क्रॉस वाला कोई कॉम्बिनेशन है कि एस से यहां जाना, यहां तो चार का डिफरेंस है, क्या यहां पर चार का डिफरेंस मिल रहा है? बिल्कुल चार का डिफरेंस मिल रहा है, ठीक है। अगर हम लोग बात करें यहां से यहां तक का तो सोलह और छब्बीस में दस का डिफरेंस है, तो ए और के में भी दस का डिफरेंस आ रहा होगा, बिल्कुल डिफरेंस मिल रहा है, यानी डिफरेंस मिल रहा है लेकिन अलग अलग मिल रहा है, सेम डिफरेंस नहीं मिल रहा है। तो क्या और कोई तरीका है, क्या और कोई ऐसा लॉजिक लग रहा है इसमें जिस, जिसकी वजह से हम लोग आगे का कोड निकाल सकते हैं? बिल्कुल है, ध्यान से सोच के देखो, बिल्कुल ध्यान से सोच के देखो। अगर आप थोड़ा सा ध्यान लगाओगे तो क्या एस और एच ये एक दूसरे के ऑपोजिट नहीं है क्या? क्या एस और एच जो है वो एक दूसरे के ऑपोजिट नहीं है? बिल्कुल ऑपोजिट है। कैसे ऑपोजिट का पता कैसे लगेगा? अगर आपके पास दो नंबर है, जैसे मैंने लिख दिया एच और एस, मैंने ये लिख दिया कि ये दोनों लेटर एक दूसरे के ऑपोजिट है, तो ऑपोजिट का पता लगाने के लिए या डिटेक्ट करने के लिए कि ये ऑपोजिट है या नहीं है, सीधा सा कुछ मत करो। अगर दोनों की प्लेस वैल्यू का योग सत्ताईस आ रहा है, अगर दोनों की प्लेस वैल्यू का योग सत्ताईस आ रहा है, तब तो दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट है। अब देखो एच कितने पे आता है मेरे भाई? आठ पे। तो मेरे दोस्त एस उन्नीस, उन्नीस पे आ रहा है, क्या उन्नीस और आठ का योग जो है सत्ताईस हो रहा है?
क्या 19 और 8 जो है इनका सम 27 हो रहा है? बिल्कुल हो रहा है। इस बात का मतलब है ये दोनों लेटर एक दूसरे क्या है? ऑपोजिट है। तो इस तरीके से आप पता लगा सकते हो कि ये दोनों लेटर्स एक दूसरे को ऑपोजिट है या नहीं है। अगर दो लेटर एक दूसरे को ऑपोजिट है तब दोनों ही लेटर के जो सम है, उनकी प्लेस वैल्यू का सम है वो कितना होगा? 27 होगा, और डेफिनेटली 27 होगा। ठीक है, चलिए यहाँ अगर बात करें तो 16 और 11 क्या 27 हो रहे हैं? बिल्कुल हो रहे हैं सर। क्या 9 और 18 27 हो रहे हैं? बिल्कुल हो रहे हैं। 18 और 9 27 हो रहे हैं? बिल्कुल। 1 और 26 27 हो रहे हैं? बिल्कुल। 12 और 15 27 हो रहे हैं? बिल्कुल। इस बात का मतलब है क्या किया गया होगा? सिर्फ और सिर्फ ऑपोजिट लेटर्स का प्रयोग किया गया है। अगर ऑपोजिट लेटर का प्रयोग है तो देखो ये वाला नंबर हमें इसका निकालना है, सॉरी इसका देर का है, हमें जो पूछा है वो वर्ड है माउंटेन। माउंटेन जो शब्द है इसके क्या कोड बनाया गया होगा वो चीज देखनी है। तो देखो एम है, एम कितने में आ रहा है? तेरह। बताओ तेरह के अंदर क्या ऐड करे, तेरह के अंदर क्या ऐड करे कि सत्ताईस हो जाए? सर चौदह ऐड करो। चौदह में क्या आता है? एन। इस बात का मतलब है कि ये शुरुआत कहां से होगी? एन से, यानी शुरुआत होनी चाहिए एन से। शुरुआत एम से हो रही है ऑप्शन नंबर सी में, यानी ये तो आंसर होगा नहीं। अब देखो आंसर कैसे डिटेक्ट करना है वो चीज देखो भाई, एल एन, एल एन यहां पर भी है, एल एन यहां पर भी है। थर्ड वाला नंबर है ना वो अलग है। थर्ड वाला नंबर यहां एफ है, यहां ई है, यहां ई है। तो पहले थर्ड वाला नंबर चेक कर लेते हैं। थर्ड पे आ रहा कौन है? You. Third पे कौन आ रहा है? यू। अब बताओ यू कितने पे आता है? सर you आता है इक्कीस नंबर पे। यू कितने पे आ रहा है? इक्कीस नंबर पे। बताओ इक्कीस में कितना जोड़े, इक्कीस में क्या ऐड करे कि ट्वेंटी सेवन हो जाए, सत्ताईस हो जाए? छह ना, छह जोड़ दे अगर इक्कीस के अंदर तो सत्ताईस हो जाए। अब छह नंबर पे कौन आता है? सर एफ आता है। इस बात का मतलब है कि थर्ड वाला लेटर क्या होना चाहिए? एफ होना चाहिए। यहां थर्ड वाला लेटर क्या है? यहां थर्ड वाला लेटर क्या है? ई है, नहीं होना चाहिए। यहां थर्ड वाला लेटर क्या है? ई है, नहीं होना चाहिए। यानी एक ही ऑप्शन है, that is option number A. अब देखो कितना इजी है, हम लोगों ने पूरा सॉल्व नहीं किया ना, हम लोगों ने क्या किया, सिर्फ और सिर्फ डिटेक्ट किया है। तो इस टाइप, इस प्रकार के प्रश्नों को अगर आपको सॉल्व करना है तो आपको कुछ नहीं करना, सबसे पहले डिटेक्ट करो क्या लॉजिक काम में लग रहा है, लॉजिक क्या प्रयोग किया जा रहा है। लॉजिक अगर पकड़ गया ना तो मेरे भाई वही काम अपने को आगे वाले में करना है और कुछ नहीं करना। जो आगे आपको लेटर दे रखा है, जो आगे आपको वर्ड दे रखा है या सेंटेंस दे रखा है, उसमें वो लॉजिक अप्लाई करो, उसमें वो लॉजिक अप्लाई करो। जैसे ही अप्लाई करोगे आपके पास उसकी वैल्यू जो है वो निकल आएगी। समझ पा रहे हो ना? समझ पा रहे हो? बिल्कुल। चलिए अब आगे वाले प्रश्न में बात करते हैं। सेम ऐसे कैसे आगे वाला प्रश्न है, वहां भी आपको लॉजिक ढूंढना है और कुछ नहीं, लेकिन इंस्ट्रक्शन भी है साथ में, इंस्ट्रक्शन के अकॉर्डिंग लॉजिक ढूंढना है। देखिए क्या लिखा है, ए को लिखा जा रहा है जेड, बिल्कुल बहुत बढ़िया, बी को लिखा जा रहा है वाई और सी को लिखा जा रहा है एक्स। तो बताओ पॉकेट को क्या लिखा जाएगा? अब मेरे को बात बताओ, क्या ऑपोजिट लेटर का प्रयोग नहीं किया जा रहा है? क्या ऑपोजिट लेटर जो है उनका प्रयोग नहीं किया जा रहा है? बिल्कुल ऑपोजिट लेटर का प्रयोग किया जा रहा है। कैसे? देखिए ध्यान से, ऑपोजिट लेटर का प्रयोग इस तरीके से किया जा रहा है क्योंकि
मिसिंग नंबर का मतलब क्या है?
ऑपोजिट लेटर का प्रयोग कैसे किया जा रहा है, क्योंकि हमें सी को एक्स लिखना है, यहां से अगर हम लोग काउंटिंग करेंगे तो सी तीन नंबर पर आ रहा है, वहां से अगर काउंटिंग करेंगे तो चौबीस नंबर पे एक्स आ जाएगा, यानी ऑपोजिट लेटर लिखना है। अब बताओ पी का ऑपोजिट क्या होगा, तो मैंने आपको बताया था कि कुछ नहीं करना, ऑपोजिट लेटर्स अगर पता लगाना है तो सम कितना बनाना है, ट्वेंटी सेवन बनाना है। पी कितने पे आता है सर, ओ आता है पंद्रह पे, तो पी कितने पे आ जाएगा सोलह पे। सोलह के अंदर कितना जोड़ो, सोलह के अंदर कितना जोड़े हम लोग कि भाई सत्ताईस हो जाए, ग्यारह जोड़ दे। इस बात का मतलब है कि ग्यारह नंबर पे कौन आता है, के, तो के आता है। इस बात का मतलब है कि कहानी कहां से शुरू होगी अपनी, के से शुरू होनी चाहिए। ये कहानी एल से शुरू हो रही है, यानी ऑप्शन नंबर बी जो है वो तो इसका आंसर होगा नहीं। ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर नहीं होगा, क्योंकि ऑप्शन कहां से हो रहा है, एल से शुरू हो रहा है, लेकिन शुरुआत कहां से करनी है अपने को, के से। तो के से शुरुआत करनी है, तो एक तो ये चीज मिल गई अपने को, हिंट मिल गया कि के से शुरुआत होनी चाहिए। आगे, अब आगे ऑप्शन है, आगे अपना वर्ड है ओ। अच्छा, ओ के लिए ओ जो है कितने नंबर आता, कितने नंबर पे आता है सर, पंद्रह नंबर पे आता है। पंद्रह में कितना जोड़े कि सत्ताईस हो जाए सर, पंद्रह के अंदर जो है हम लोग कितना जोड़ेंगे कि सत्ताईस हो जाए, ध्यान से सोच के बताना, जो पंद्रह के अंदर कितना जोड़ेगी सत्ताईस हो जाए सर, बारह जोड़ दे, पंद्रह के अंदर बारह जोड़ दे तो सत्ताईस हो जाए। अब मेरे भाई बारह नंबर पे कौन सा लेटर आता है ये देखो, तो बारह नंबर पे कौन आता है, एल आता है। इस बात का मतलब है कि जस्ट आगे वाला लेटर जो है अपने कौन सा मिलेगा, एल, यानी के एल। अब देखो के के बाद में एल जो है, के के बाद में एल यहां पर भी है, यहां पर भी है, यहां पर भी है, ये चीज है। अच्छा यहां है वाई, यहां है वाई, यहां है एक्स, तो थर्ड वाला पहले चेक कर लेते हैं। अब थर्ड वाला चेक कर दो, थर्ड वाला चेक क्या है, सी। अच्छा बताओ सी कितने नंबर पे आ रहा है, तीन नंबर पे, और सी को ही क्या लिखना है, एक्स लिखना है, तो तीन नंबर पे एक्स आना चाहिए, तो तीन नंबर पे आना चाहिए एक्स, लेकिन यहां पर तीन नंबर पे क्या है, वाई है, यहां तीन नंबर पे वाई है, यानी ऑप्शन नंबर सी भी नहीं होगा। और ठीक है, यहां पर भी तीन नंबर में वाई है, यानी ऑप्शन नंबर ए भी नहीं होगा, यानी आंसर क्या बचा, option number D. Option number D जो है वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। समझ पा रहे हो ना, हमें पूरा सोल्व नहीं करना, ये बात ध्यान रखिएगा। अगर आप पूरा सोल्व करने में लग गया ना तो सिलेक्शन तो होगा, लेकिन आपका नहीं पड़ोसी का, क्योंकि वो आपसे जल्दी आंसर देगा। पूरा सोल्व करने में पूरा टाइम लगेगा, उसमें अपने से कोई मतलब नहीं है, टाइम नहीं लगाना, अपने को कम टाइम में सही आंसर देना है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे ये लगा, बताइए, देखिए लिखा है फोल्डर, फोल्डर को सामने वाला लिखना है G E D L O X लिख रहा है। तो बताओ इसी कूट भाषा के अंदर रिफोल्ड को क्या लिखा जाएगा, रिफोल्ड वर्ड है उसके लिए क्या लिखा जाएगा। लेकिन सबसे पहले हमें देखना है कि क्या कोड जो है वो यूज किया गया होगा फोल्डर को इस तरीके से लिखने में। तो देखो लिखोगे ऐसे, कभी भी अगर नहीं समझ में आए ना, डायरेक्ट अगर नहीं कर पाओ तो कुछ नहीं, ऊपर नीचे लिख दो इनको, ऊपर नीचे लिखोगे तो थोड़ा सा आपका दिमाग जो है वो काम करना शुरू करेगा, जो जंग लगी है ना दिमाग पे वो हट जाएगी। देखिए यहाँ लगा है जी, यहाँ है ई, यहाँ है डी, एल ओ एक्स, ठीक है। अब देखो, देखिए अब देखो सबसे पहले लेटर लिख देते हैं, तो एफ आता है छह नंबर पे, ओ ये आ रहा है पंद्रह पे, ये आ रहा है बारह पे, ये चार पे, ये पांच पे और ये अठारह पे, ठीक है ना। जल्दी से याद होना चाहिए, जैसे उसके नंबर आपको पता है ना, वैसे वैसे ही ये नंबर भी आपको रटे होने चाहिए बिल्कुल अच्छे से, ठीक है ना। नींद में भी अगर उठा के पूछ लेना तो याद होना चाहिए कितने नंबर पे आ रहा है। अब देखो जी कितने पे आ रहा है, ये सात पे आ रहा है, ये पांच पे आ रहा है, ये चार पे आ रहा है, ये बारह पे है, ये पंद्रह पे और ये चौबीस पे आ रहा है। अब अपने को दिमाग लगाना है कि किस तरीके से इन्हें रखा गया होगा। अब ऊपर से नीचे पहले तो देखो क्या कोई लॉजिक दिख रहा है या नहीं मिल रहा है। भाई छह से सात कर दिया गया, एक जोड़ दिया, यहाँ दस का गैप है, यहाँ आठ का गैप है, तो कोई लॉजिक नहीं लग रहा, कोई भी काम नहीं आ रहा। लेकिन एक चीज और देखो, एक चीज थोड़ा सा ध्यान से देखोगे तब आपको समझ में आएगी चीज।
अगर क्रॉस वाला करके देखो, देखें 18 और 7 में कोई रिलेशन मिला है क्या? वही रिलेशन यहाँ है जो रिलेशन यहाँ पे है? बिल्कुल नहीं, कोई भी रिलेशन नहीं है। तो अब हमें जो है वो डायरेक्ट चेक करना है। देखो एक चीज मेरे को है ना थोड़ी सी ये वाली चीज है ना वो अलग से दिख रही है, कैसे? ओ एल डी ई यहां लिख दिया, ओ एल डी ई उल्टा लिख दिया, यानी बीच वाले यहां वाले साइड को अलग कर दिया, इसको साइड को अलग कर दिया, बीच वाले लेटर को क्रॉस में लिखा है। कैसे? इस ओ को ऐसे लिख दिया, इस ई को ऐसे लिख दिया, इस एल को ऐसे लिख दिया और डी को इधर लिख दिया, यानी बीच वाले जो लेटर है, चार लेटर है, उनको तो आपस में कर दिया है क्रॉस, ठीक है। तो साइड वाले में क्या लॉजिक लगाया सर? तो साइड वाले में मेरे भाई ये लॉजिक लगाया, देख 6 से 7 बन रहा है यानी 1 प्लस कर दिया, ठीक है। यहाँ 18 से 24 बन रहा है, इसका मतलब ये प्लस सिक्स किया। अच्छा ये वन प्लस वन किया है, प्लस सिक्स किया है, ये कैसे किया है, इसका क्या लॉजिक है? तो मेरे भाई ध्यान से देखो, अगर आप गौर से मन की आंखों से देखो ना, क्योंकि ये आंखें तो फूट गई है ना, मन की आंखों से देखो ना, तो देखो ये जो लेटर है ना, ये इस पूरी वर्ड के अंदर सिक्स्थ नंबर पे है, 6 नंबर पे आ रहा है। और लेटर कितने, 1 2 3 4 5 6 तो है, तो 6 नंबर पे आ रहा है इसलिए 6 जोड़ दिया। ये कितने नंबर पे आ रहा है, 1 पर, इसलिए 1 जोड़ दिया। इस बात का मतलब है कि शुरुआत वाला लेटर के अंदर 1 जोड़ा जा रहा है, लास्ट वाला लेटर के अंदर 6 जोड़ा जा रहा है और बाकी वाले लेटर को आपस में क्रॉस कर दिया गया है। ये लॉजिक बनाया है सामने वाले ने। अगर ये लॉजिक बनाया तो देखो यहां पर भी कितने लेटर है, यहां पर टोटल लेटर है 7, कितने लेटर है 7। अब इसका लॉजिक बनाना है। पहले मैंने ध्यान से देखा कि सब चीजें एस से शुरू हो रही है, तो पहले वाला तो मैं चेक करूंगा ही नहीं। पहले वाला क्यों चेक करूं, क्योंकि एस से शुरू हो रही है, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन दूसरे वाला लेटर यहाँ ओ ओ से शुरू हो रहा है, यहाँ एल एल से है, दो ऑप्शन अपने आप कैंसिल हो जाएगा अगर दूसरा वाला मैंने चेक कर लिया तो। तो सबसे पहले दूसरा वाला चेक करते हैं। दूसरे वाले में क्या करना है, क्रॉस करना है। ये दूसरा वाला कौन सा आएगा, जो लास्ट का एल है ना वो आएगा यहां पर, लास्ट का एल यहां पर आएगा। अब देखो इसका मतलब है कि एल से शुरुआत होना चाहिए, ओ से शुरुआत नहीं हो रहा, यानी ये दोनों ऑप्शन तो पहले कैंसिल, ऑप्शन ए और ऑप्शन बी तो दोनों ही कैंसिल, ऑप्शन ए ऑप्शन बी दोनों कैंसिल क्यों हो गए, ध्यान से देखिएगा। हमें पता है कि आर से बन रहा है एक प्लस लगाना है, तो आर आता है कितने पर, 18 पे, तो बनाना है प्लस वन यानी उन्नीस, उन्नीस पर आ गया एस। उसके बाद क्या किया था, उसके बाद सर हम लोगों ने क्रॉस किया है, सेकंड लास्ट को पकड़ के फर्स्ट लास्ट में, फर्स्ट सेकंड में लाया है, तो सेकंड लास्ट कौन सा है, सेकंड लास्ट है एल, इसको पकड़ के सीधा यहां लाओ तो ये एल बनेगा, यानी एस एल से शुरुआत होनी चाहिए। एस एल से तो ये दोनों ऑप्शन जो है वो शुरुआत हो रहा है, ए और बी तो स्टार्ट नहीं हो रहा, खत्म कहानी। आगे देखिए अब थर्ड वाला चेक कर लो, क्योंकि थर्ड वाला दोनों अलग अलग है, थर्ड वाला चेक कर लोगे बाकी अपने आप आंसर मिल जाएगा। अब थर्ड वाले में क्या है, लास्ट थर्ड लास्ट को उठाओ, थर्ड लास्ट कौन सा है, ओ है, तो थर्ड लास्ट को उठा के यहाँ लाओ तो यहाँ बना दो ओ, इसका मतलब है एस एल ओ से स्टार्ट होनी चाहिए, एस एल ओ यहाँ पर नहीं है क्योंकि ये तो जी है, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है वो राइट आंसर है। ऑप्शन नंबर सी जो है वो क्या बनेगा आपका राइट आंसर बन जाएगा। समझ पा रहे हो? अरे समझ में आया? अरे बोलो हाँ, सही है ना? बिल्कुल नहीं समझ में आया ना? बिल्कुल नहीं। अगर जिनको नहीं समझ में आ रहा है ना तो वो आप वापस रिवाइंड कीजिएगा, वीडियो को वापस रिवाइंड कीजिए, उसके बाद वापस देखिए। एक चीज को दो तीन बार देखोगे तब तो दिमाग में बैठेगी बैठेगी, है ना। कलयुग के प्राणी है हम लोग, थोड़ा मुश्किल से बैठेगी दिमाग में। चलिए, एक निश्चित कूट भाषा के अंदर जो है अनलेवल को क्या लिखा जा रहा है, V P O I S C K लिखा जा रहा है। तो उसी तरह के क्वांटम को क्या लिखा जाएगा, पता है क्वांटम नाम है ना, कहाँ यूज होता है, कभी सुना आप लोगों ने? कई लोगों ने क्वांटम नाम सुनते ही कई लोगों के दिमाग में फिजिक्स आ रही होगी, है ना। मैं बोलूँ जो इंसान क्वांटम वर्ड का मतलब सही समझ जाएगा ना, उसके लिए स्टडी में काफी अच्छी माइंडसेट बनेगा, है ना, काफी अच्छा माइंडसेट बनेगा। कभी फिजिक्स वाले सर जब पढ़ाए ना आपको तो पूछिएगा कि क्वांटम वर्ड का मतलब क्या होता है। आप केमिस्ट्री में पूछ रहे हो, केमिस्ट्री में भी आता है क्वांटम वर्ड। चलिए अपन तो अपने रीजनिंग की बात करें। ये रहा U N L E V E L, ठीक है। अब इसके नीचे ये वाला वर्ड लिख दो, जो आगे ये वर्ड दे रखा है ये वाला लिख दो। ये क्या है, वी पी ओ आई, उसके बाद है एस सी के, ठीक है। अब हमें यहाँ लॉजिक निकालना है, हर एक लेटर का लॉजिक जो है वो हमें निकालना होगा, हर एक लेटर का लॉजिक हमें ढूंढना होगा। देखिए यू कितने पे आ रहा है सर, यू आ रहा है 21 नंबर पे, एन कितने पे आ रहा है 14 नंबर पे, ठीक है, एल कितने पे आ रहा है 12 पे, ये 5 पे, ये 22 पे, भाई you we 22 पे और ये आ जाएगा 5 पे, ये आ गया 12 पे। इसके भी लिख दो, देखे ये आ जाएगा 22 पे, ये आ जाएगा 16 पे, ये आ गया 15 पे, ये 9 पे, ये 19 और ये 6 और ये 11। अब यहाँ हमें ऊपर से नीचे जो है वो देखना है कि कैसे बनाया गया होगा, सामने वाले ने क्या खुरापाती दिमाग लगाया। देखो 21 से 22 किया यानी सामने वाले ने एक जोड़ दिया, प्लस वन कर दिया, ठीक है। 14 से 16 कर दिया यानी प्लस दो कर दिए, बिल्कुल ठीक बात है। 12 से 15 कर दिया यानी प्लस तीन कर दिया, बिल्कुल ठीक है। 5 से 9 कर रहा है यानी प्लस चार कर दिए, बहुत बढ़िया। वी से 19 कर रहा है, अच्छा 22 से 19 कर रहा है यानी माइनस तीन कर दिया, अच्छा इसमें माइनस तीन कर दिया। 5 से 3 कर रहा है यानी माइनस दो कर रहा है। एल से के कर दिया यानी माइनस ए कर दिया। इस बात का मतलब है कि लास्ट वाले तीनों में तो माइनस चल रहा है, उल्टा माइनस चल रहा है, minus one minus two minus three ऐसे, और शुरुआत से लेकर चार डिजिट तक या चार लेटर तक जो है वो plus one plus two plus three कर रहा है। यही कहानी अपने को यहाँ चेक करनी है। क्वांटम, अब देखो मैं ध्यान से अगर मैं देखूं ना तो मैं दो ऑप्शन को तो पहले ही एलिमिनेट कर दूंगा पहले वाले से। पहले वाले मेरे को क्या करना है, प्लस वन करना है। क्यू के बाद में क्या आता है सर, क्यू के बाद में आर आता है, इसका मतलब आर से शुरू होना चाहिए। सर ये दोनों तो वैसे ही नहीं होंगे, क्यों नहीं होंगे, क्योंकि ये सी और डी वाले और सी और डी वाले दोनों कहां से स्टार्ट हो रहे हैं, एस से, लेकिन शुरुआत कहां से होनी चाहिए अपने पास, आर से। आर से शुरुआत ये होनी चाहिए, कैंसिल। अब देखो कहानी, आर इधर भी है, आर इधर भी है, यहाँ डब्ल्यू है, यहाँ वी है, मतलब मैं सेकंड वाला चेक कर लूँ ना, उसके बाद मेरे को मेरा आंसर मिल जाएगा। सेकंड वाला क्या है, सेकंड वाला यू, सेकंड वाले में कितना जोड़ा हम लोगों ने, दो। यू के बाद में क्या होता है, यू के बाद में वी आता है, एक जोड़ेंगे तो वी आ रहा है, दो जोड़ना है तो वी के बाद में डब्ल्यू, इसका मतलब 10 करोड़ का डब्ल्यू, ऑप्शन नंबर ए। समझ रहे हो ना। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो राइट आंसर होगा। ये आंसर क्यों नहीं होगा, क्यों कैंसिल होगा, क्योंकि यहां पर क्या है, डी है, लेकिन हमें आना चाहिए क्या, आना क्या है, डब्ल्यू, सॉरी we है, आना चाहिए डब्ल्यू। जोड़ना कितना है, दो, एक जोड़ेंगे तब वी आ रहा है ना, लेकिन हमें जोड़ना है दो, इसलिए कितना आएगा डब्ल्यू। क्या समझ पाए हो आप लोग, बिल्कुल समझ पाए हो? पड़ोसी की सौगंध सही सही बताइए, आगे बात बताओ। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे ये रहा। अब लिखा है टी ए एल सी एस को लिखा जा रहा है U E N C V. अच्छा तो स्पार्क, स्पार्क को क्या लिखा जाएगा, अब बताइए कि स्पार्क जो है उसको क्या लिखा जाएगा। स्पार्क का मतलब समझते हो, स्पार्क होना चाहिए। एक आदमी बोलता है ना स्पार्क ना होना आदमी कुछ नहीं कर सकता, बात सही है बिल्कुल, आप बिल्कुल साफ साफ है कि वही बात है। देखिए जैसा वर्ड दे रखा है सेम वैसे के वैसे लिख दो, कुछ नहीं करना। एल सी एस, इसका कोड ढूंढ के बताओ, बढ़िया चीज है।
यू लिखा है, उसके बाद ई लिखा है, उसके बाद एन कर दिया गया, फिर सी कर दिया गया, फिर वी कर दिया गया। अब देखो देखिए क्या लॉजिक दिख रहा होगा। पहले नंबर लिख देते हैं, टी आ रहा है बीस नंबर पे, ए आ रहा है एक नंबर पे, ये बारह नंबर पे, ये तीन नंबर पे, ये उन्नीस नंबर पे, सही बात है। यहाँ देखो देखे ये ये कितना आ रहा है, यू इक्कीस पे, ये कितने पे आ रहा है, ये आ रहा है पांच पे, एल आ रहा है चौदह पे, ये आ रहा है कितना तीन पे, और ये कितने पे आ गया, ये आ गया आपने तेईस, सॉरी बाईस, और मिट जा, ये लो, ये आ गया बाईस पे, ठीक है। अब देखिए, अब एक थोड़ा सा ध्यान से अगर आप थोड़ा दिमाग लगाओ तो यहां बीस से इक्कीस प्लस वन हो रहा है, एक से पांच प्लस चार हो गए, यानी यहां तो एक जोड़ दिया, यहां चार जोड़ दिया, डायरेक्ट चार पे जा रहा है, तो तीन का गैप हो रहा होगा। देखते हैं आगे बारह और चौदह में फिर दो का गैप हो गया, तीन का गैप कैसे हुआ, तो ये तो कहानी बैठेगी नहीं। जब ऊपर से नीचे सीधा ना बैठे ना तो लगाओ आड़ू बुद्धि। आड़ू बुद्धि का मतलब क्या है, टेढ़ा, क्रॉस वाली चीज देखो, क्रॉस वाली चीज कैसे, यहां टी से वी लेके जाओ, क्या प्लस टू हो रहे हैं, बिल्कुल ठीक है। क्या एस से यू आओगे प्लस टू हो रहा है, बिल्कुल। इसका मतलब है कि लास्ट वाले को क्रॉस करके प्लस टू करना है। तो पहले तो कहानी ये देखो कि इस वाले को प्लस टू करोगे, यानी प्लस टू करोगे, यानी लास्ट में आना चाहिए you, last में आना चाहिए यू, यहां नहीं है, यहां नहीं है, यहां नहीं है, ये कहानी खत्म। ऑप्शन नंबर बी अपना आंसर। क्यों, एक ही ऐसा ऑप्शन है जिसके लास्ट में यू आ रहा है, एक ही ऐसा ऑप्शन है जिसके लास्ट में यू आ रहा है। अब देखो कई लोग है ना इसमें शुरू में चेक करेंगे, शुरू में चेक करते रहो ना, शुरू वाले को अगर चेक करते रहो तो भले ही आप इसको क्रॉस कर दो, लेकिन इस तीन, इन तीन में से अपने आंसर को डिटेक्ट करने में आपको टाइम लग जाएगा। तो शुरुआत वाले क्यों देखो, अगर शुरुआत वाले एम एम सेम है, फिर टी को चेक करोगे, फिर सी को चेक करोगे, फिर ये वाला देखोगे एस बन रहा है या आर बन रहा है। लास्ट वाला देखो ना, क्यों लास्ट वाला सब में अलग अलग है और लास्ट में सब में अलग है। अगर लास्ट वाला सेम मिल गया वही अपना आंसर है, और लास्ट वाला सेम किसमें मिल रहा है, सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन नंबर बी में। तो जरूर नहीं है हम लोग शुरुआत वाले लेटर के पीछे पड़े रहे कि भाई वो चेक करना है, लास्ट वाला भी चेक करो, क्या पता उससे आंसर जल्दी मिल जाए, अपने को आंसर जल्दी देना है। समझ पाए हो ना, यानी लास्ट वाले को इन्होंने प्लस टू किया है, लास्ट वाला मैंने यहां से मिलेगा लास्ट वाला, इसलिए मैंने एस को पकड़ा, एस आता है उन्नीस नंबर पे, उन्नीस में दो जोड़ोगे तो कितना आ गया इक्कीस, इक्कीस पे कौन आता है you, last में क्या होना चाहिए यू, एक ही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी। समझ पाए हो ना, इस तरीके से करोगे। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे ये रहा, बताओ देखिए जल्दी से बताओ, सोचो। ये टीम वर्क है ना, इसको थोड़ा बड़ा वाले लेटर में लिख दे देंगे हम लोग, T E A M W O R K. देखो मेरे को इंग्लिश आती है ना, ऐसे नहीं मतलब करो, मैं ऐसा ही नहीं हूँ कि मेरे को इंग्लिश नहीं आती। आगे इसको क्या लिख रहा है, इसको सामने लिख रहा है E T M A O W और के आर, ठीक है। अब देखो क्या किया गया होगा, थोड़ा दिमाग लगाओ, थोड़ा सा लगाना क्योंकि इतना सा है, ज्यादा घिसेंगे खत्म हो जाएगा, है ना। चलिए यहां देखिए, एक थोड़ा दिमाग लगाओ ना आप, तो मैंने टी ई को देखा तो मेरे को ये उल्टे दिखाई दिए, मैंने को ए एम को देखा तो एम ए कर दिया इसको, डब्ल्यू ओ को देखा तो इसको ओ डब्ल्यू कर दिया, और आर के को देखा तो के आर कर दिया। इसका मतलब है कि दो दो लेटर को क्रॉस किया जा रहा है, दो दो लेटर को क्या कर रहा है वो क्रॉस कर रहा है, दो दो लेटर जो है उनको क्रॉस करता जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं, दो दो लेटर को क्रॉस कर रहा है तो आगे वाले को दो लेटर को क्रॉस कर दो, इनको क्रॉस कर दो तो ओ जी, यानी ओ जी आना चाहिए, ओ जी इसमें नहीं आ रहा, इसमें नहीं आ रहा, ये दोनों ऑप्शन बचे, इनमें लास्ट में सेम है, इधर का सेम है, यानी लास्ट आगे वाले जो है वो दोनों चेक कर लो कि दोनों अलग अलग आ रहे हैं, आगे वाले दोनों चेक कर लो, आंसर मिल जाएगा। आगे वाले दोनों में पहले डी आएगा फिर ओ आ जाएगा, यानी पहले डी आना चाहिए, इसमें डी बाद में आ रहा है, ये ऑप्शन नहीं है, एक ही ऑप्शन, ऑप्शन नंबर ए। कर लोगे ना, कर लोगे बिल्कुल। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे ये रहा, बताओ, देखो यहाँ दिमाग चमकना चाहिए, है ना, सबसे इंपॉर्टेंट, बहुत बढ़िया नाम है, खुशी होती है जब अकाउंट के अंदर ये चीज आए ना, तब इस टाइम जब बड़े बढ़िया खुशी होती है, है ना। चलिए मनी लिखा है, M O N E Y, money. इसको क्या लिख रहा है सामने वाला, इसको सामने वाला लिख रहा है ओ एम पी, अरे O M P C A, O M P C A, O M P C A, एक लेटर कहीं गायब है, money O M P C A. चलिए ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब देखिए इनकी प्लेस वैल्यू लिख दो, एम आ रहा है तेरह पे, ओ आ रहा है पंद्रह पे, ये आ रहा है चौदह पे, ये आ रहा है पाँच पे, ये आ रहा है पच्चीस पे, ये आ रहा है एक पे, ये आ रहा है तीन पे, ये सोलह पे, ये तेरह पे और ये पंद्रह पे। देखो आपको ये सब चीजें रटी होनी चाहिए, है ना, ये सब चीजें रटी होनी चाहिए। अगर आप में से वो लोग जिनको ये नंबर लाने में दिक्कत हो रही है ना, तो एक तो इजोटी वाला वर्ड यूज करो, दूसरा एक काम कीजिएगा, कोई भी आप इंग्लिश का पैसेज लीजिए, अपने घर में इंग्लिश की कोई ना कोई किताब पड़ी होगी, उसका पैसेज लीजिए, सर सकली कबाड़ी में भेज दी, कोई ना कोई तो कहीं ना कहीं तो पड़ी होगी ना, तो उस पैसेज में कोई भी एक पैसेज ले लीजिए, उस पैसेज को ऐसे कीजिएगा, उस पैसेज में जितने भी स्पेलिंग्स है उन स्पेलिंग के ऊपर तो उनकी लेफ्ट साइड से जो रैंकिंग है वो लिखिए, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर जो भी आ रही है, और नीचे वाले में ना राइट साइड से लिखते रहिए। एक पैसेज प्रैक्टिस कर लीजिए, उसके बाद आप डेफिनेटली कहेंगे कि हमें सारी चीजें याद है। आपको कोई भी एक इंग्लिश का पैसेज लेना है, उसमें जो जितने भी स्पेलिंग्स है उन स्पेलिंग से ऊपर उनके लेफ्ट साइड की रैंकिंग लिखते जाओ और नीचे लिखते जाओ राइट साइड की रैंकिंग। इससे क्या हो जाएगा, नंबर याद होना चाहिए। कोडिंग डिकोडिंग में जब तक आपको अल्फाबेटिकल जो भी लेटर्स है उनकी अगर प्लेस वैल्यू आपको नहीं पता है, उनकी प्लेस वैल्यू अगर नहीं आती है, तो बहुत ज्यादा मुश्किल है इस टॉपिक के साथ डील करना, क्योंकि इस टॉपिक में टाइप नंबर टू वाला प्रश्न आप कर लोगे, लेकिन टाइप नंबर थर्ड और टाइप नंबर वन जो अभी मैंने आपको शुरू में बताया है वो आप नहीं कर पाओगे। उसमें आपको कोडिंग और डिकोडिंग के लिए सारी सारी place value, opposite letters with opposite values, ये भी पता होनी है, ये तीनों चीजें पता होनी चाहिए, तो ये आपको पता होनी चाहिए तभी कर पाओगे। चलिए आगे बात करते हैं। अब तेरह से पंद्रह किया जा रहा है, यहाँ पंद्रह से तेरह किया जा रहा है, यहाँ चौदह से सोलह है, यहाँ पांच से तीन है और यहाँ पच्चीस से एक किया जा रहा है। क्या चीज कर रहा होगा, देखो थोड़ा दिमाग लगाओ।
यहाँ कर रहा है वो प्लस टू, यहाँ कर रहा है माइनस टू, ठीक है, यहाँ फिर से वो क्या कर रहा है प्लस टू, और यहाँ क्या कर रहा है माइनस टू, यहाँ क्या करेगा वो प्लस टू, यानी plus two minus two plus two minus two plus two minus two, ये वाला रीजन चल रहा है। तो यानी प्लस टू शुरुआत के अंदर प्लस टू, तो यू कितने पे आता है सर, यू आता है इक्कीस पे, इक्कीस में दो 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 कितने हो गए तेईस, तेईस पे क्या आ रहा है डब्ल्यू, इसका मतलब डब्ल्यू से शुरुआत होना चाहिए, तो डी ऑप्शन तो होगा नहीं, डी ऑप्शन होगा नहीं। अब आगे बात करें तो देखो डी वाई इधर भी है, डी वाई इधर भी है, डी वाई इधर ही है, यानी थर्ड वाला मैं चेक कर लूं, थर्ड वाला सब में अलग अलग आ रहा है, थर्ड वाला सब में अलग अलग, तो थर्ड वाला चेक करें, थर्ड वाला सी है, सी कितने बार है तीन पे। अच्छा थर्ड वाले में हम लोगों ने किया क्या है, प्लस टू करना है, थर्ड वाले में प्लस टू करना है। इस बात का मतलब है कि सी में दो जोड़ दो, सी दो में जोड़, तीन में दो जोड़ोगे पांच, पांच नंबर कौन आता है ई, इसका मतलब आना चाहिए क्या ई, और ई कौन से ऑप्शन में आ रहा है सर, ई आ रहा है ऑप्शन नंबर सी में, यानी ऑप्शन नंबर सी जो है वो आपका राइट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर सी जो है वो क्या होगा आपका राइट आंसर होगा। इस तरीके से आपको करना होगा। कितना अगला अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे यह रहा। सेम ऐसा प्रश्न हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर थर्ड किया था, जिसके पास अपने पास इंस्ट्रक्शंस रहेंगे, ऑलरेडी इंस्ट्रक्शन है। कैसे है कि ए को तो लिखा जा रहा है सी, यानी ए को जो है वो क्या लिखा जा रहा है सी लिख रहा है, ए को तो सामने वाला लिख रहा है सी, ए को लिख रहा है सी, बी को लिख रहा है डी, सी को लिख रहा है ई। इसका मतलब जस्ट आगे आने वाला लेटर है उसको छोड़ दिया गया, अगला लेटर यूज किया। देखो ए के बाद में क्या आता है बी, छोड़ दिया सी लिख दिया। बी के बाद में क्या आता है सी, छोड़ दिया डी लिख दिया। सी के बाद में क्या आता है डी, छोड़ दिया ई लिख दिया। इसका मतलब है एक एक लेटर को हमें स्केप करना है, गैप रखना है एक एक लेटर का, एक एक लेटर का गैप रखना है। तो पी के बाद में क्या आता है क्यू, छोड़ना है, क्यू के बाद में आर, यानी आर से स्टार्ट होनी चाहिए कहानी, कहानी आर से स्टार्ट जो है इन दोनों ऑप्शन में हो नहीं रही, ठीक है, खत्म है कहानी। अगला देखिए, अब आगे वाले में यही चीज करना है, ए, ए को सामने वाला खुद बोल रहा है, क्या लिख रहा है सी लिख रहा है, यानी ए को होना चाहिए सी, आर के बाद में सी आना चाहिए, आर के बाद सी इधर ही है। थर्ड वाला चेक कर लेते हैं, थर्ड वाला है एल, एल के बाद में क्या होता है एम, एम नहीं होना चाहिए, एम को छोड़ना है, आगे वाला लेटर लिखना है। एम के बाद में क्या होता है एन आता है, इसका मतलब एन आना चाहिए, थर्ड नंबर पे आना चाहिए एन, थर्ड नंबर पे यानी R C N, R C N कहाँ है option number D, option number D जो है उसका राइट आंसर हो जाएगा। समझ पाए हो ना? आई होप आप सारी चीजें समझ पा रहे होंगे। मैं आपसे सिर्फ और सिर्फ इतना ही एडवाइस करना चाहूंगा, क्वेश्चन को पूरा मत सोल्व कीजिए। बहुत सारे क्वेश्चन, 90% क्वेश्चन जो है आपके पेपर में ऐसे मिलेंगे जिन्हें आप सिर्फ और सिर्फ थोड़ा सोल्व करके लॉजिक लगा के आंसर दे सकते हो, क्योंकि हमारे पास जो है वो चार ऑप्शन होते हैं, चार ऑप्शन में से सिर्फ और सिर्फ हमें आंसर को डिटेक्ट करना है। डिटेक्ट करने का मतलब होता है पता लगाना हमें आंसर का कि आंसर कौन सा है, पूरा सोल्व करके नहीं देना है। अगर सामने वाला आपके मेंटल एबिलिटी में सोल्व करना पूछता तो वो आपको डिस्क्रिप्टिव पेपर लेता, ना कि ऑब्जेक्टिव पेपर। ऑब्जेक्टिव पेपर क्यों लेता है? सामने वाला ये सोच रहा है कि क्या चार ऑप्शन में से ये सही डिसीजन यानी सही ऑप्शन डिटेक्ट कर सकता है या नहीं। वो सिर्फ और सिर्फ आपकी ये स्किल चेक करना चाहता है। अगर आपसे वो पूरा सॉल्यूशन करवाता तो वो आपको यूपीएससी मेंस की तरह पूरा लिखवाता ना पेपर, इस तरीके से करता। तो मैं सिर्फ और सिर्फ ये चाहूंगा कि आप ये मेंटालिटी रखो कि हमें सिर्फ और सिर्फ डिटेक्ट करना है, चार ऑप्शन में से आंसर को डिटेक्ट करना है। आई होप आपको सारी चीजें समझ में आई होगी। Thank you everyone, thanks a lot. आपको जरूर शेयर करना है इस वीडियो को, और शेयर करने के साथ साथ आपको लाइक भी करना है, ठीक है। थैंक्स एवरीवन, जय श्री राम।